तो बिहार एसएससी की तरफ से जो आप लोग का इंटर लेवल की वैकेंसी चल रही है, इसमें बहुत सारे छात्रों को प्रॉब्लम ये आ रहा है कि वो जब पेमेंट करते हैं तो उनका पेमेंट यहाँ पे जो है फंस जा रहा है, यानी कि उनका जो पैसा है वहाँ पे कट जा रहा है, लेकिन वहाँ पे जो सक्सेसफुल है वो पेमेंट नहीं हो रहा है, आगे वो प्रोसेस नहीं कर पा रहे हैं, आगे फॉर्म यहाँ पे नहीं भर पा रहे हैं। और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका कि दो दिन हो गया है, तीन दिन हो गया है, चार दिन हो गया है, लेकिन फिर भी ना तो उनका पैसा रिफंड आया है, यानी कि ना पैसा वापस हुआ है और ना ही जो फॉर्म है उसमें जो है पेमेंट सक्सेसफुल हुआ है। तो मैं आप लोग को लाइव यहाँ पे जो है स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाला हूँ कि आपको किस तरीके से यहाँ पे पैसा वापस पाना है। अगर आप लोग का भी पैसा फंस गया है तो हंड्रेड परसेंट वो जो पैसा है वो आप लोग का वापस ही होगा, वो आप लोग का सक्सेसफुल नहीं होगा, क्योंकि चौबीस से अड़तालीस घंटा अगर हो जाता है और उसके बाद भी आप लोग का सक्सेसफुल शो नहीं करता है तो आप लोग का जो पैसा है वो यहाँ पर रिफंड हो जाएगा। अब किस तरीके से आप लोग को रिफंड प्राप्त करना है वो मैं आप लोग को बताने वाला हूँ, क्योंकि रिफंड करने के लिए आप लोग को थोड़ा सा प्रोसेस यहाँ पे करना होगा, उसके बाद ही आप लोग का जो पैसा है वहाँ पे रिफंड होगा। मैं आप लोग को स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से आप लोग को रिफंड करना है और किस तरीके से आप लोग को जो है रिफंड पाने के लिए आवेदन करना होगा। तो सबसे पहले दोस्तों मैंने जो खुद यहाँ पे रिफंड के लिए अप्लाई किया था और हमारा यहाँ पे जो मेल है वहाँ पे आ चुका है कि आप लोग का जो पैसा है वहाँ पे रिफंड कर दिया जाएगा और डेट भी बता दिया गया है कि कब तक आप लोग का जो पैसा है वो अकाउंट में रिफंड हो जाएगा। बहुत सारे लोग यहाँ पे बोल रहे थे कि नेट बैंकिंग से अगर आप यहाँ पे पेमेंट करते हैं तो आप लोग का पेमेंट नहीं फंसेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आप नेट बैंकिंग से करिए, यूपीआई से कीजिए, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, किसी से भी आप पेमेंट कीजिएगा, आप लोग का अगर पेमेंट फंसना होगा तो हंड्रेड परसेंट आप लोग का पेमेंट फंस जाएगा। तो ये प्रोसेस आप अपनाइएगा, आप लोग का पेमेंट वापस आ जाएगा, ये मैं आप लोगों को गारंटी देता हूं। देखिए मैंने क्या प्रोसेस किया है वो मैं आप लोगों को बताता हूं। तो पेमेंट वापस पाने के लिए यहाँ पे देखिए एक हेल्प डेस्क का जो नंबर है वहां पे दिया हुआ है, हेल्प डेस्क कॉन्टेक्ट यहाँ पे दिया हुआ है। और यहाँ पे देखिए आप लोग का एक ईमेल आईडी दिया हुआ है, यहाँ पे आप लोग का ईमेल आईडी है, इस ईमेल आईडी पे आप लोग को ईमेल करना है। ईमेल क्या करना है वो मैं आप लोग को आगे दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं आप लोग को प्रूफ दिखाता हूँ कि मैंने यहाँ पे जो है ईमेल किया, उसके बाद हमको मैसेज आया कि आप लोग का जो पैसा है वो यहाँ पे रिफंड कर दिया गया है। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो एक मेल किया है, मेल का जो डेट है वो देखिए नवंबर एक, यानी कि एक तारीख को मैंने यहाँ पे मेल किया है, एक दिन पहले जो है मैंने मेल किया है। और यहाँ पे देखिए मैंने जो है सेम मेल किया हुआ है कि payment deducted but not submitted, payment not successful. तो ये जो है आप लोग को डालना है, ये आप लोग का जो सब्जेक्ट होगा सब्जेक्ट में आप लोग को ये लिखना है। मैं आप लोग को पूरा फॉर्मेट प्रोवाइड करवा दूंगा, मेरे पास फॉर्मेट पड़ा हुआ है, देखिए मेरे पास जो है पूरा फॉर्मेट पड़ा हुआ है, बस इसी फॉर्मेट में अपना डिटेल डालना है और आप लोग को मेल कर देना है। यहाँ पे देखिए मैंने मेल किया हुआ है और यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है कि dear sir, I have done online payment of BSSC inter level vacancy 2023 amount of 545.9, यानी कि हमने जो यहाँ पे नेट बैंकिंग से जो है पेमेंट किया था तो हमारा 545.9 रुपया जो है यहाँ पे कटा हुआ था, तो वो मैंने यहाँ पे टोटल लिख दिया है, यानी कि पॉइंट के बाद जो पैसा कटा है वो भी मैंने यहाँ पे लिख दिया है। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि payment was deducted from my account but the form was not submitted, please solve my problem as soon as possible, payment deduction proof attached below, यानी कि यहाँ पे जो पेमेंट कटा है उसका जो प्रूफ है वो मैंने नीचे दे दिया है, आप इस पे जो है कुछ कार्रवाई कीजिए, आप जो है जल्द से जल्द इस प्रॉब्लम को सोल्व कीजिए, ये मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है।
अब यहाँ पे मैंने जो पेमेंट है वो अमाउंट जो डाला है वो अमाउंट हमारे मैसेज में आया हुआ था। यहाँ पे देखिए हमको मैसेज मिला हुआ है कुछ इस तरीके से। मैंने जो यहाँ पे बैंक की तरफ से जो मैसेज आया वो मैसेज यहाँ पे जो है स्क्रीनशॉट कर लिया है और उस मैसेज को इसमें अटैच कर दिया है। साथ में अपना जो कैंडिडेट का नाम है वो नाम लिख दिया है, रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दिया है, mobile number, register email ID, date of birth डाल दिया है, अमाउंट डाल दिया है, ट्रांजैक्शन रेफरेंस नंबर जो है जो हमको यहाँ पे जो है मैसेज के थ्रू मिला हुआ था वो मैंने यहाँ पे डाल दिया है, पेमेंट का डेट बता दिया है और पेमेंट मोड, पेमेंट मोड हो सकता है कि आप लोग यहाँ पे जो है यूपीआई हो या फिर डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड हो, लेकिन मेरा यहाँ पे नेट बैंकिंग था तो नेट बैंकिंग मैंने यहाँ पे लिख दिया है। अब यहाँ पे जैसे ही मैंने मेल किया है, यानी कि एक तारीख को मैंने मेल किया है, उसके बाद हमको क्या रिप्लाई आया है वो आप यहाँ पे देखिए। अब एक तारीख को मेल करने के बाद यहाँ पे देखिए रिप्लाई क्या आया है। तो एक तारीख को ही आप लोग का रिप्लाई आ गया था। मैंने जो नौ बजे सुबह में यहाँ पे मेल किया था तो शाम को पाँच छब्बीस में हमको यहाँ पे रिप्लाई मिला है। और यहाँ पे रिप्लाई में देखिए आप लोग का जानकारी दिया गया है। तो यहाँ पे हमको बताया जा रहा है कि kindly confirm if the said transaction pertain to be S B I e pay itself, we are unable to track the same at our end from the provided information. यानी कि यहाँ पे हमको बोला जा रहा है कि आपने जो डिटेल प्रोवाइड किया है उस डिटेल के माध्यम से हम आप लोग का पेमेंट जो है उसको ट्रैक नहीं कर पा रहे हैं। आप हमको जो है सही डिटेल प्रोवाइड करवाइए, क्योंकि अगर आप लोगों ने जो है एस बी आई ई पे से यहाँ पे पेमेंट किया है तो ऐसे में हमको जो है सही डिटेल प्रोवाइड करवाइए। अब डिटेल क्या क्या प्रोवाइड करवाना है वो यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है, जैसे कि gateway trace number, merchant name, merchant order, तो ये सब आपके पास यहाँ पे उपलब्ध नहीं होगा, बहुत सारे लोगों के पास उपलब्ध नहीं होगा, या फिर आपको समझ में नहीं आएगा कि क्या हमको यहाँ पे सेंड करना है। तो ऐसे में आपको करना क्या है, मैंने क्या किया है वो आप यहाँ पे देखिए। और नीचे मैंने यहाँ पे रिप्लाई किया है, रिप्लाई में देखिए क्या डाला हुआ है। तो रिप्लाई में पहले जो मैंने डिटेल डाला था, जैसे कि यहाँ पे जो कैंडिडेट का नाम है, रजिस्ट्रेशन नंबर, ये सब जो डिटेल डाला हुआ था, ये डिटेल मैंने यहाँ पे कॉपी करके डाल दिया है। साथ में यहाँ पे ऊपर में लिख दिया है कि प्लीज चेक ऑल अटैचमेंट्स, यानी कि जितना भी मैंने प्रूफ भेजा है वो प्रूफ आप एक बार चेक कर लीजिए, क्योंकि मेरे पास जो भी प्रूफ था उपलब्ध वो मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अब प्रूफ में क्या क्या डाला है वो भी आप यहाँ पे देख लीजिए। तो यहाँ पे सबसे पहले तो मैंने जो प्रूफ में यहाँ पे ये लगाया है, देखिए यहाँ पे जो मैसेज मिला हुआ था उस मैसेज का स्क्रीनशॉट यहाँ पे लगाया हुआ है। इकतीस तारीख को हमने यहाँ पे पेमेंट किया था। अब उसके बाद मैंने यहाँ पे जो है एक और प्रूफ लगाया हुआ है, जो कि यहाँ पे हमारा जो पैसा कटा हुआ है वो हमारा जो यहाँ पे नेट बैंकिंग होता है, या फिर आप लोग अगर मोबाइल में ऐप चलाते हैं, मान लीजिए मेरा जो है एस बी आई योनो था, तो योनो ऐप में जो स्टेटमेंट शो करता है उसका स्क्रीनशॉट मैंने यहाँ पे भेज दिया है। तो आप जिस भी बैंक से यहाँ पे पेमेंट किए हैं उसका एक बार जो है स्टेटमेंट निकाल लीजिए और उसमें जो है कुछ इस तरीके से स्टेटमेंट में लिखा हुआ रहेगा और यहाँ पे देखिए ट्रांजेक्शन नंबर ये सब आप लोग का दिया हुआ रहता है, तो इसको आप लोग को स्क्रीनशॉट करके सेंड कर देना है। तो ये दो चीज मैंने यहाँ पे जो है स्क्रीनशॉट करके सेंड कर दिया है, क्योंकि बहुत सारा डिटेल मांगा जा रहा था, मेरे पास जो डिटेल उपलब्ध नहीं था, तो यही दो चीज मैंने यहाँ पे जो है स्क्रीनशॉट करके सेंड कर दिया है। अब सेंड करने के बाद यहाँ पे देखिए अभी जो फिलहाल दस घंटा पहले यहाँ पे जो है मैंने यहाँ पे जो है सेंड किया था, और सेंड करने के बाद हमें जो है यहाँ पे एक कुछ इस तरीके से मैसेज मिला हुआ है। यहाँ पे देखिए मैं नीचे दिखाता हूँ, यहाँ पे देखिए मैसेज मिला हुआ है। सात घंटा पहले यहाँ पे मैसेज आया है कि आपका जो स्टेटस है वो यहाँ पे फेल शो कर रहा है, यानी कि आप लोग का जो पेमेंट है वहाँ पे फेल हो गया है।
आप लोग को दोबारा यहाँ पे पेमेंट करना होगा। यानी कि यहाँ पे देखिए उन्होंने पूरा डिटेल दिया है कि किस तरीके से हमने चेक किया है और यहाँ पे पेमेंट का जो स्टेटस है वो यहाँ पे फेल शो कर रहा है। और इसमें जो है एक लिंक भी हमको प्रोवाइड करवाया गया है कि यहाँ से आप जो खुद भी स्टेटस चेक कर सकते हैं, ये सारा डिटेल डालकर स्टेटस चेक कर पाइएगा कि आपका पेमेंट सक्सेसफुल हुआ है या फिर फेल हुआ है। तो हमारा पेमेंट यहाँ पे फेल हो गया था। अब यहाँ पे मैंने कुछ भी नहीं किया, इसको जो यहाँ पे रहने दिया। अब यहाँ पे हमको जो है फिर से एक मेल आता है कुछ देर बाद। यहाँ पे देखिए कुछ देर बाद हमको यहाँ पे मेल आया हुआ है लगभग पैंतीस मिनट पहले, यानी कि जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ देखिए यहाँ पे छह सैंतालीस और मैं सात तेईस को यहाँ पे जो है वीडियो यहाँ पे शूट कर रहा हूँ शाम को। और यहाँ पे देखिए मेल कुछ इस तरीके से आया हुआ है कि आप लोग का जो पैसा है वो यहाँ पे रिफंड कर दिया गया है। यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया गया है कि द ट्रांजेक्शन, यहाँ पे ट्रांजेक्शन नंबर दिया हुआ है जो मैंने यहाँ पे सेंड किया था उनको। और यहाँ पे status show at our end is transaction refund and refund will be initiated by S B I e pay on तीन ग्यारह दो हजार तेईस। यानी कि आप लोग का जो पैसा है वहां पे रिफंड शो कर रहा है और आप लोग का जो पैसा है उसको रिफंड कर दिया गया है। और तीन ग्यारह यानी कि कल, आज जो है दो तारीख है, तीन ग्यारह को हमारा जो पैसा है वो हमारे अकाउंट में जो है रिफंड हो जाएगा। अब ये जो आप लोग का पूरा मेल है वो मैंने लिख के रख लिया है। अगर आप लोग को ये चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel से ज्वाइन हो जाइए। टेलीग्राम में मैं जो है ये डाल दूंगा, वहां से आप जो कॉपी कीजिएगा। कॉपी करने के बाद यहाँ पे अमाउंट जो आप लोग का जितना भी पैसा कटा है वो पैसा आप यहाँ पे लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे आप लोग का जो कैंडिडेट का नाम है वो लिखना है, registration number, mobile number, register email ID, date of birth, amount, transaction number, payment date और यहाँ पे पेमेंट का मोड, जैसे कि मेरा नेट बैंकिंग था तो मैंने यहाँ पे नेट बैंकिंग लिखा। अगर आप लोग का कार्ड होगा, अगर यूपीआई होगा, जो भी होगा यहाँ पे आप लिख दीजिएगा। और आप लोग का जो स्क्रीनशॉट, जितना भी स्क्रीनशॉट आपके पास है, चाहे आप लोग का बैंक स्टेटमेंट हो जो आप लोगों ने ऑनलाइन निकाला है वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। आप लोग का जो पैसा कटा हुआ है उसका जो मैसेज आया है वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। जितना भी आपके पास प्रूफ उपलब्ध है वो सब कुछ आप यहाँ पे जो है स्क्रीनशॉट करके डाल दीजिएगा। और ये मेल जो है आप लोग इस ईमेल आईडी पे यहाँ पे सेंड कर दीजिएगा। यहाँ पे जो आप लोग का ईमेल आईडी है S B I E pay at the rate S B I dot co dot in, इस पे आप सेंड कर दीजिएगा। हंड्रेड परसेंट आप लोग का जो है प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो जाएगा और आप लोग का जो पैसा वहां पे वापस हो जाएगा और दोबारा पेमेंट करके आप लोग यहाँ पे फॉर्म भर पाइएगा। फिलहाल यहाँ पे बहुत सारे लोगों का पेमेंट फंस रहा है तो अभी आप लोग पेमेंट नहीं कीजिएगा, लेकिन इसी तरीके से आप लोग का जो पैसा वहां पे वापस होने वाला है। मैंने आप लोग को लाइव स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे दिखा दिया है, सारा प्रोसेस बता दिया है और मैंने आप लोग को यह भी दिखा दिया है कि हमारा पैसा यहाँ पे रिफंड के लिए आ चुका है और जल्द हमको पैसा हमारे खाते में मिल जाएगा। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।